पियम मोदी ने अपसे थोड़ी दिर पहले मंत्रियों के विभागों का बटवारा कर दिया है इसमें राजनाथ सिंग से लेकर अमित शहा और अश्नवी वैश्नव तक के पुराने मंत्राले को कायम रखा गया है जबकि शिवराज सिंग चुहान और मनोहरलाल खटर को दो दो विभाग दे कर ये साफ कर दिया गया है कि उनका एजंडा क्या होगा विभागों के बट्वारे से गठबंधन के साथियों को मोदी ने साफ संदेश दिया है कि काम ना आएगा दबाव विभाग बट्वारे से जवाब आज इसी मुद्धे पर सबसे पहले हम चर्चा करेंगे भारत की बात में मेरे साथ मौझूद है कुछ खास महमान अभी क्यान प्रकाश हमारे साथ जुड़ेंगे और यहां स्टूडियो से राहूल महाजन जी मेरे साथ मौझूद है बरश पत्रकारे राहूल जी आपका स्वागत है तो वराल आज का सबसे बड़ा सवाल एक एक करव आपको ये भी बताएंगे कि आखिरकार किस मंतरी को कौन सा विभाग दिया गया लेकिन सबसे बड़ा सवाली है कि आखिरकार विभागों के इस बटवारे के जरीए क्या संदेश है संदेश साफ है क्योंकि कई तरह की चर्चाएं थी कि गठबंधन के सहीयोगियों को बड़े मंत्राले मिलेंगे और फिर उसमें ये भी चर्चा थी अगर बड़े मंत्राले दे दिये गए तो जिन मंत्रालें में प्रधान मंत्री नरेंद्रमूदी अपने सहीयोगियों के साथ पिछले दो कारेकाल से काम कर रहे थे ऐसे में अगर वहाँ पर ने मंत्री आते हैं तो क्या स्थेती होगी लेकिन तमाम अटकलों पर विराम लग चुका है और अब नरेंद्रमूदी का मंत्री मंडल सामने है विभागों के साथ तो बड़ा सवाल ये कि क्या इससे ये संकेत मिल रहा है कि किसी दबाव में नरेंद्रमूदी नहीं है इससे पहले इस चर्चा की शुरुआत करें जल्दी से आपको दिखा देते हैं कि आखिरकार कौन-कौन मंत्री बने ये तो कल ही शपत ले ली थी मंत्रियों ने लेकिन वे भाग की सको क्या ग्या मिली राजना relation को रक्षा मंत्रा लतिया गैड़ पहले युह के पास संग अमित्शा की बात करेंगे ग्रिय rhyme अन्टरा ले उनहीं के पास था नितिन गटकरी के अगर बात करें तो सड़क परिवेन उन्हीं के पास था पहले जेपी नडड़ा स्वास मंत्री बने साथ पे केमिकल पर्टिलाइजर लेकिन मोधी वन में वो स्वास मंत्री रह चुके हैं इसके लावा शिवरा सिंग चुहान कृषी ग्रामिन विकास इनको दिया गया है बड़े दो महत्वपुन मंत्राले और निर्मला सीता रमन को वित्त कॉर्परेट मामले के मंत्री इनको बनाये गया है एस जैशंकर विदेश मंत्री, मनोराल खटर हड्याना के पूर मुख्य मंत्री शेहरी विकास के साथ उर्जा मंत्राले भी दिया गया है एचेटी कुमारा स्वामी भारी उद्योग के साथ स्थील, प्यूश गोल के अगर बात करें कॉमर्स एन इंडस्ट्री धर्मेंदर प्रधान शिक्षा मंत्री होंगे देश के जीतन राम माजी, MSME मंत्री होंगे इसके अलाबा ललन सिंग, पंचायती, राजमतस्य, पशुपालन, एवन बेरी विभागिन के पास होगा सरबदालन, सोनवाल, पोर्ट, शिपिंग, एन जलमार्ग, इसके अलाबा विरेंदर कुमार की बात करें तो साबाजिक नयाए, के राम मोहन, नाइडू, नागरे कुद्देन, ये टीडीपी के खाते से आते हैं प्रेलाज जोशी, उपभोगता मामले और नवी करणी हुर्जा और जोएल उराम, जने जातिये मामलों के मंत्री होगे इसके लाबा गिराज सिंग की बात करें, तो कपडा और अश्नवी वैश्नव की बात करें, तो रेल, सूचना, प्रसारन, इलेक्टोनिक्स और आईटी तुम्हाराल चर्चा की शुरुआत करते हैं तबाम हमारे साथ हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मंत्री विधागों के साथ सामने है पहला सन्देश कैसे इस तरह से देखा जाए कि किसी दबाब में मोदी नहीं है सहियोगियों को जगा मिली लेकिन अपने मुताबिक, क्या कहना है सराब का? यह बात ठीक है कि दबाब में नहीं है पर हम तो दबाब में दिखाई भी देते हैं कि कुमार स्वामी को दो मंत्राले देने का मतलब क्या है दो एंपी है तो आप कहेंगे कि दबाब नहीं मिला, स्टील मुनिस्ट्री बहुत इंपॉर्टन मुनिस्ट्री है उनको अलब से दे दी गई है कि यह मेरे को अवित्य समय नहीं आया कि क्यों दी गई है तो आप दबाब एक तर्फ से देखते हैं कि चंद्रबाबु नहीं ने सिविले विशन मिलिस्ट्री पहले भी लखी थी जब वा इंडिये में थे अब भी है पर इस मंतराले के सबसे बड़ा एक जो छोटी ख़बर के अंदर बड़ी ख़बर छपी हुई है एक मिनिस्ट्र है जो एमो एस इंडिपेंट चार्ज दो डिपार्टमेंट का है उनका नाम है डाक्टर जितंदर सिंग वो कैल Der hilsi नहीं है परण्तू M.O.S independent charge उनके वाड़ दो डिबाव का है वो खास है उनके, वो PMI में मंतरी भी है M.O.S है है पाँच डिपार्टमेंट तो उनके पास M.O.S के रूप में हैं दो independent के चार्ज के रूम में हैं जानि के प्रधान मंतरी के बाद सबसे अधार्दा पार्फुल कि अधी के पास मिनिस्प्ताले हैं वो दाक्टर जितिंदर सिंह के पास हैं, CBI भी उनके पास हैं, और उसके एर्ट साइंसें भी उनके पास हैं, Atomic Energy भी उनके पास हैं, सबसे Science & Technology के वो Independent Charge हैं, तो बड़े मंतरा को छोड़ यह होते हो ना था उता एक्सपेक्टेड लाइन पे हुआ है और सबसे बड़ी जो खबार लगता है कि एंडी यह सरकार के अंदर मेरे को लगता था पुलिटिकली एक्सपर्ट जो मैनेजमेंट जानता हो पुलिटिकल मैनेजमेंट का उसको पारलिमेंटरी अफेर्स बराना मंतरी चाहिए था एक्सपीडियन सोना चाहिए था किरन रिजु अच्छे आदमिया मिलनसार है प्रंतु पुलिटिकल मैनेजमेंट का एक्सपीडिय के बाद बड़ा मंत्री बनाने के बाद भी आपने एक एक मंत्री को दो-दो मंत्रा लाइब दे दी गए हैं। से लिए करके आप जायेंगे घजेंदर सेंग है करना जियों को हमेगे तो मैरकुल लगता है कि कोई एक बनाकर प्लैनिंग करके जैसे पहले होता-त मौ से ही सारे मंथेallas में उसे गाइडेंस मिलती इस बार भी लिए से याड़ olmaz कोई नहीं बनाए गए वह हैं जैसे पहले हुआ करते थे जिस मंतराले के अंदर यही है जो एक्स्पिरियंस लोग रहे हैं मैंने पहले भी का गर्कडी साफ रिकार्ड तोड रहे हैं इंदुस्तान के अंदर किसे मंत्री होंगे जो एक डिपार्टमेंट के अंदर ग्यारवां साल लगाएंगे ट्रांस्पोर्ट मनिस्टर आज तक हिंदुस्तान में कोई ग्यारा साल साक एक मंत्राले में नहीं रहा है यह सबसे बड़ी खबर है और डॉक्टर जितेंदर सिंग दो में डिपार्टमें कर रहे हैं और सारे मंत्राले रिटेंड कर रहे हैं यह दूसी बड़ी तो बलकुल प्रभु चावला जी का कहना तक कई सरकारें कई मंत्राले इन्होंने देखे कवर किये और इनका कहना की डॉक्टर जितेंदर सिंग सबसे पावर्फुल मनिस्टर होंगे राउल जी अगर हम दो पुर्व मुख्य मंत्रियों की बात करें वैसे तो तीन के अगर बात करें तो दो-दो मंत्राले मनुराल खंटर और शिवराज सिंग चुहान की बात करें किस तरह से ऐसे देखते हैं देगे मेजरली आप यह देखेंगे इसमें जो पोटफोलियों दिये गए उसमें मेजरली आपको यह एक चीज दिखाई देगी कंटिनेशन ओफ पॉलिसी जो है वह उसका अभास होता है जिसके पास जो था जैसे बहुत कम मंत्राले जैसे जल शक्ती मंत्राले में जो है चेंज किया गया है उसमें जो है सीर पाटिल जो है उनको लाया गया तो वह कोशिश देश में जो मुबाइल और संचार का सारा मामला है वह बहुत तहीं से आगे बढ़ पर और बहुत तहीं से उसमें डिवलेप्मेंट्स भी ओ रहें तो वह देखा गया अशुनी वैशनव का मुझे लगता है कि सबसे जादा अगर किसी को बढ़ाया गया है वह शुनी कर रहे हैं जरकार की चीज़ों के नहीं कर पा रहे हैं तो वह उसमें अशुनी वैशनव को दिया गया है जिसा उन्समें अगर देखा जाए तो आई टी जो कि एक और बड़ा मंत्राले उस तहां से लेखा जा सकता है तो उनको सबसे जादा मुझे लगता है कि सबसे जाद इस मंत्री मंदल में जो विभागों का बटवारा हुआ कि वो किसी दबाव में नहीं कि चर्चा थी कि रेल्वेज किसको जाए का हो सकता है घठवंधन के सहियोग्यों को जाए हालां कि ऐसा नहीं है कई बड़े बहतुपुन मंत्राले भी मिले हैं लेकिन अगर हम टॉप क सिंगल रूल की गवर्वन नहीं है तो इसमें तबदीलिया होंगी लेकिन इस जो पॉर्फोलियो का मैनेजमेंट उसे एकदम क्लियर कर दिया गया है कि ऐसा कोई दबाव नरेंदर मोधी के ऊपर नहीं है दूसरी बात जो राहुल कह रहे ते वो बहुत इंपॉर्टन्ट ह कि एक सेंस अफ कंटिन्यूटी जो होती है जो सरकारों में दिखनी चाहिए क्योंकि नीतियों के ऊपर सरकारे चलती है वो बिल्कुल स्पष्ट नजर आ रही है तो एक तरह से जो ऐलाइज है बहतर होगा उनके लिए इस परिस्थिती में अच्छा काम करना उनके मंत्रियो को अच्छे तरह से अज्जस्ट करना इस सरकार में लेकिन सरकार का जो मूल स्वरूप है कल्चर है काम करने का तरीका है नीतियों के कंटिन्यूटी है उसको कतई भी नरेंद्र मोदी ने शेडा नहीं है उसमें किसी के दबाव में कोई तबदीली करने की कोशिश नहीं की और टॉप मिनिस्टर्स आप देखिए रहे हैं कि उनको नहीं चेंज किया गया है जिनके परफॉर्मेंसे बहतर थी उनकों से किसी को हाथ नहीं लगाया गया है तो इन सब चीजों को देखते हुए डामिनस बीजेपी की बिलकुल स्पष्ट है और अभी के सिती में लक्चर उसका नजार आता है बल्कुल मैं प्रभू चावला जी को फिर आपके पास आऊँगा दिखिए जब भी भारतिये जनदा पार्टी की सरकार बनती है तो बिलकुल यह चर्चा यह अटकले लगते हैं कि संग संग का दखल क्या है कैसे लेकिन अभी जो मंत्रालों का जो पड़वारा हुआ है और खास और पर HRD की बात करें तो धर्मेंद्र प्रधान के पास ही है जो की जो इस पूरे वेचार परिवार की बात करें तो संग परिवार से निकले हुए नेता है तो क्या इसे किस तरह से आप देखते हैं कि दो तीन डेपार्टमेंट आप देखेंगे इसके अंदर एक कल्चर डेपार्टमेंट भी आइट इसमें शेखावजी को दिया गया पहले क्रिशन रेडी के पास था अब उनके बार चला गए वी संग की बैग्राउंड से आते हैं इसे आप देखेंगे जो आरेसस का इंपूट है इसके अगत प्राशन नड़ा है अब उपर से लेंगे नेमोदी भी आरेसस के हैं अब इसाथ भी आरेसस के हैं तो चौबीस मंति जो कैविनेर दे रखें चाववीश के बैसे हैं बाइस आरेसस के पके बैग्राउंड के लोग है तर आइडिलोजी का लिए देखेंगे मोदी जी ने आरेसस के इंपॉर्टन लोहों को इंपॉर्टन मनिस्ट्रियां दी है मैं दूसरी तरह से देखना चाहता है कि इसके अंदर बैलेसिंग एक नहीं किया गया है इसके अंदर जैसे जैंत चावदी है इंडिपेंड चाज़ आपने दे दिया उसको किसानी आती है किसान का कोई उसके पर देपार्टमेंट नहीं है इसकिल डिवेलेप्न दे दिया पर उसको M.O.S. पर पी एक और डिपार्टमेंट दे दिया एजूकेशन का आप वड़ा इंटरेसिंग बात है जितने मिनिस्टर जैसे जादव साफ हैं डाक्टर जादव पर दिया उसको मिनिस्टर के लोगों के लोगों के पर्टिकुलरी जोड़ा गया है ऐसा लगता है कि अपने कार्यकरता जो मनिस्टर पराने रहे हैं उनको ज्यादा बिजी रखा जाए कि कहना कहीं कोडिनेशन करने की दूरूद पड़ेगी एंडी एक सरकार के अंदर आरसेस के जेतने टॉप के लोग हैं जया शंकर को छोड़कर कर बाठी सारे और निर्मार्शा जयते र रखा गया है मैंने बताया नितिन गड़गरी है राजनासिंग है कितरे पुराने जमाने से चल रहे हैं चीफ मिश्री भी रहे हैं तो एक्सपीरियंस कमिट्मेंट आजलोजिकल कमिट्मेंट और लॉयल्टी तू प्राइम मिनिस्टर मोधी हिंसे राइट इर्या बल्कुल बड़ी दिल्चस बात आपने कहीं कि बिल्कुल जो स्वतंत्र प्रभार मंत्री हैं उनको भी उनके साथ एक किसी-किसी मिनिस्टरी का उनको मोधी बनाया गया है इस जिस तरह से जेंद चौधरी का जिक्र आपने किया आउल महाजन जी किस तरह से देखते हैं आप तीनों सरकारे देखेंगे नेगे यह आपको देखने को मिले रीठा कि उन्हों ने मिनिश्टरीज को चोटे-छोटे जो विभाघ होते थे मिनिस्ट्री में उनको ममिनिस्ट्री में अलग कर दिया यहीजित अगर आँ एगर अगरी कल्ट्छर के नहीं होगा गवर्नेंस के मुद्दों पर अलाइस का कोई आपको दबाव नहीं दिखाई देगा जो मुद्दे बाकी है कि यूनिफॉर्म सेवल कोड आपको मुस्लिम आरक्षन ये जो बातें चुनावों की दारान हुई थी ये ऐसे इशूस हैं जिस पर टीडीपी और से अगर बात करें तो विभागों के लिहाज से दिखें मनोरलाल खंटर के बात करें उनको दो दो बड़े ऐहम मंत्राले उनको दिए गये हैं पभी किस तरह से देखते हैं जिस तरह से दो बाते जो भी प्रभु चावला जी ने भी कही आप राहूल महाजन जी भी कह रहे कि दबाव तो कहीं नहीं दिख रहा है लेकिन हां इतना जरूरा है कि जो पहले से जो पॉलिसी चली आरे थी कि उनकी कॉंटिनियोशन के लिए से भी बड़ी बड़ा महत्तोपूर है या लोकेशन नहीं पहले भी आपको कहा कि किसी गवर्मेंट के लिए जब वो दुबार के मसले हों विदेश के मसले हों इन पर एक सोच है और उसकी नई गवर्मन भी रिपीट होने पर भी उससोच को वो कंटिन्यू कर रही है दूसरा प्रशने है आपका चुनाओं को लेकर अब यह तो सबसे पुरानी परंपरा है को इसमें नई बात नहीं है मुझे बिलकुल कि जहां जहां चुनाओं हो रहे हैं वहां के बड़े चेहरों को एक अच्छी पुजिशन के साथ एक अच्छे अज्जस्मेंट के साथ नहीं सरकार में रखना है जैसे खटर साफ का अपने उधारन दिया बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसी के तूँ तो बीजेपी अपना स करना है तो इसी लिए ये सारा अज्जस्मेंट जो है उसको भी मध्यनजर रखते हुए किया गया है लेकिन सबसे बड़ी चीज मेरे लिए दो पॉइंट निकल कर आते तो पहला सभी रिपीट कर रहे है कि दबावनी है दूसरा ये कि एक सेंस ओफ पॉलिसी की कंटिनूट ही है जे बहुत इंपोर्टन्ट होती है तो कि गवर्मन अगर अपनी ओरिजिनल पोजिशन से पॉलिसी पे वेवर करती है तो वह पर जाके और के आस होता है तीसरा पॉइंट है जो राहूल कह रहे थे कंटेंशिस इश्यूस का विवाधित मसलों का वह बाद में देखा ज सब्सक्राइशन होगा तो फिलहाल बैग बर्नर पर साइट पर रट दिए ठीक है प्रभु चामला जी कोर सवाल था देखे शिवरा सिंग चुहान की बात करें उनको मुख्यमंत्री नहीं बनाया उसके बाद मनोरलाल खटल की बात करें वह मुख्यमंत्री थे उनको हटा द दे दिया तो पैलेंस भी क्या और इंपॉर्टन पोर्फोलियो दी है अर्बन डेवलप्टन अफेर्स मुनिस्टी जिसके अंदर जो हॉसे बनेंगे तिंकोड, ।ाइक रोड, स्मार्ट सिटी बनेंगी यह सब उसी के अंदर आता है जितनी अपनी आपकी मैटर्स बनते है जितनी भी इंपॉर्टन इंस्ट्रक्चर आजकर चल रहा है वह मुनुलर खट्रगी के डिरेक्ट इंटर में आजए गुडगावा के आसपा जो डिवलप्टन होना है उसके अंदर भी काम करेंगे इसी तरह है पावर मिनिस्ट्री इंको दे दी पावर के अंदर डिवलप चीजे दिये हैं चैमिकल फटलाइजर किसी और के पास है वो जोड़ दिया किसी और के साथ जा करके परन्तु कृशी जो है इसका एडिपी के अंदर कम होता जाता है उसका विकास जबता नहीं होगा भारत विश्की तृसी एकॉनमी नहीं बन सकती क्योंकि क्रिशी का सोला परसंट चौदा परसंट जीडीपी के साथ कॉन्टिपूशन है उसके अंदागरार एक परसंट भी ग्रोथ होता है तर ओवराल ग्रोथ में तीन परसंट का फरक पड़ता है क्योंकि वहां पर पचास परसंट परपोलिशन महां ही काम करती है अभी वी तो इसलिए क्रिशी के उपर पर बिदी करना उसका विकास करना उससे ही भारत जल्दी से जल्ती ट्रिलियन फाइफ ट्रिलियन एकॉनमी बनेगा विश्वी ती इंद्रिशी के माजन से केवल नहीं बन सकता क्योंकि सर्विसेज सेक्टर के कॉन्टिबूशन आज 57 परसंट है जो काफी जी आपसे सवाल है मेरा MSME मंत्राले के अगर बात करें बड़ा महत्वपूर मंत्राले और इस पर बहुत काम भी हुआ पिछली सरकारों की बात करें नरांडरानी के पास था और उन्होंने भी कई तरह के नवाचार करने की कुशेश इस विभाग में कि लेकिन अब जीतन र आपार की तरीके होते हैं उसमें इनकी पालियसीजी यह लिकिन तेय है मुझे एक और जो चीज़ लगती है यह है कि जिस तरहां से पेट्रॉलियन मंत्राले में चैज्छ में कोए यह भी होड़ीर इख पूरी में ली हम धे से आपने पेट्रोलियम पदार्थों की जो जो इंपोर्ट था उसे किस ताहर से संभाला ये बहुत बड़ी बात थी ये पूरा पेट्रोलियम जो है आपकी पुरी एकॉनेमी को ड्राइव करता है उस में अगर जरा भी गरबर होती है किसने जो अच्छा काम किया एक ये बात है और दूसरा ये है कि जो अलाइज को देना था वो तो नेच्रल है बिल्कुल अभी क्या एक क्विक रेक्शन जे ब्रेक के लिए जाना जीतन रामांजी कि मैंसमी जैसे राउल ने का पॉइंट आउट करें कि मैंसमी क्या है मैनिफाक्ट्रिंग स्लिप जो है वो इंडिया थीन फेसिंग फोर लॉंग टाइम उसके बाद से यह सोच डिवेलेपोई राव मेंसमी बहुत इंपॉर्टन महेकमा है मेरे खाल में जीतन नामाजी का मू इंडिया को रेकिग्नाइज करना पड़ेगा जी अनिफाक्ट्रिंग का जब से गर्वंट आई है तो इसलिए मसमी का रोल जो है वो बहुत एहमियत रखेगा अगर तरक्की शुदा या या जैसे राजनीती में नए प्रयोग जीतना मांजी ने के वैसे प्रयोग की करें जी आप कुछ कहना चारहें जी मैं कर रहा है मैं कर रहा है मैं में यूनिक और नहीं आते हो टेक्नोलोजी मिनिस्टर में आएंगे बता रहा है 29% GDP का जो है कॉंटिवूशन में से आता है और देश के 50% एक्सपोर्ट में करते हैं जीतना मांजी वहां कहां फिट होंगे मेरे को अभी तक समिनी आ रहा है कि में सी के इंदर चोटे चोड़े गरे लूग है उनकी डिमांड बहुत ज्यादा है उनको एंडल करने के लिए कोई एक्सप की और मिनिस्टी तोनों फिट नहीं बैठते को ओडिनेशन मुश्कल लगता है मेरे को विभागों का बठवारा हो गया और हम चर्चा कर रहे हैं कि आखिरकार किस मंत्री को कौन सा विभाग मिला और दो पिछले बार के दो कारिकाल और अब ये थीसरा कारिकाल अब कैसे न शौकिंग अगर बात करें शौकिंग एलिमेंट ऐसा कौन सा मंत्राले का वित्रण रहा बठवारा रहा जिसने आपको अहरान किया क्योंकि आपने कई मंत्राले देखे कई सरकारें देखी कि मैं शुरूर में भी काई फेर से कह रहा हूं शौकिंग मेरे को जो लगा है मैं अभी तक अपने आपको अज़स्ट नहीं कर पाया हूं जे कि NDA जहां पर गटक दल बड़े इंपॉर्टन रोल प्ले करेंगे जिन से कोडिनेशन करना पड़ेगा जहां ओपोजिशन बहुत मंतराले के अंदर उससे जाजा कड़ी शाप्रिस नहीं में दिखाई नहीं देती शिवराज जी एस्पेक्टेट से बाखी जो कुछ भी हुआ है वह एक्सपेक्टेड लाइंस पे हुआ है रेले मंतराले जेडियू के पास नी जाना ये भी एक इसन से थोड़ा से लगता ह सरप्राइजिंग कि मोदी अपनी बात पर अड़े रहे हुए हैं तो वह बात भी उसी दिखाई देती है बाकी सबते बड़ी कहा है कि पार्लिमेंट्री अफेर्स जो इंपोर्टेंट था उसमें पुलिटिकली हैवी वेट कोई नहीं रखा गया है जैसे प्रलाज जोशी पहले थे जिसकी विसे पार्लिमेंट में जगड़ा होता था उसी इसाफ से मेरे को लगता है इस वार भी मैनेजमेंट फ्लोर मैनेजमेंट के अंदर क्यों जो लगाया है वो भी बड़े इनी एक्स्पीरेंस लो गया है जी तो किरन ब्रेजिजू आपने कहा आप जी ब्रा मैनिफैक्ट्रिंग और इन सब चीजों में है तो वो किस तहां से इसको संब्ढालेंगे ये थोड़ा सा है क्योंकि जातर सोचा जाता था था कि बहुत ही ज़ादा जो है यंग डायमिक किसी मंत्री को जो है में से दिया जाएगा ये जितने आम माजी को दिया गये ये और जादा मैं प्रभु चावला जी की बात पर जाओंगा क्योंकि कोईलेशिंज में और मैंने भी इतनी सरकारे देखी हैं और बहुत बड़ा रोल हो जाता है पालिमेंटरी अफेर्स मिनिस्टर का कि उसका डबल कोडिनेशन होता है अपने ही आलाइस के साथ भी और साथ में विपक्ष भी और एक पॉइंट जो प्रभु चावला ने रखा उसको और स्ट्रेस करने की जरूरत है कि अब ये अभी तक हमें एक सवाल एक सभाविक से सवाल रहता है तो कहा है विपक्ष ठीक है अब ये सवाल बदल गया है अब ये सवाल है कि यहां है विपक्ष ठीक हो रहा है पहले से कहीं जाला आक्रामक होगा उसके पास वो नंबर्स होंगे जिससे वो आपोजिशन नजर आएगा जो पहले नहीं नजर आ रहा तो आपोजिशन तो इसी लिए पालिमेंट्री अफ जान पहचान हो, कोई कड़वा संदेश लेकर जाना हो, तो वो लेकर जा सके, कोई स्पेशल सेशल बना रहा हो, जिस पर विपक्ष जुए नहीं आएगा, उसकी बात कर सके, इसलिए किरन रिजुजु मेरे लिए सप्राइज है, जितने ना माजी मेरे लिए सप्राइज है, मैं उनसे उम्मीद करूंगा, कि वो थोड़ा अपने अंदर बढलाव लाएंगे, और अभी सेमी की अलिएट को समझेंगे, उसकी इंपोर्टन्स को समझेंगे, उसकी इंपोर्टन्स को समझें, उमीद पर दुनिया भी काया है, बरहाल प्रभुजी में आप से मेरा ये गठबंधन सरकारों में, जो ये मंत्राल है, बड़ा महत्वपूर्ण होता है, इससे पहले कि अगर गठबंधन सरकारों की बात करें, तो आप किसे सबसे सफल पार्लेमेंटरी अफेर मनिस्टरा आप मानते हैं, क्योंकि जो तालमेल है वो बहुत जरूरी है, और किरन पात्वपूर्ण चीज है गठबंधन सरकारों में. सरसंग चालक मोहन भागवत का बड़ा बयान मनिपूर में अचानक गन कल्चर बढ़ाया ये बात उन्होंने कई, इसके अलावा और बड़ी मोहन भागवत का बड़ा बयान मनिपूर एक साल से शान्ती की रहा देख रहा है और मनिपूर पर गंभीटा से विचार करना होगा. ये बड़ी बात कही है मोहन भागवत ने, RSS प्रवुक मोहन भागवत का बड़ा बयान और इसकी टाइमिंग को लेकर भी बड़ा महत्तोपुर्ण ये बयान हो जाता है, जिस वक्त ये बयान उनका आया है, और टाइमिंग को लेकर भी बड़ा महत्तोपुर्ण है, देखे ने जम्रावंरे कि रृश्य खीव ज्रीन दीया कि रिस Nhचive क्रभवर इंचानीज कुलेते बर सुक्किलाद के ही कि के पो representatives मुख्यमंत्री ने आप वहां के आज बिड़ा स्टेटमेंट दिया था कि सेंटर कुछ करना वड़ेगा उसके बाद मोहन जी का नुदा है कि हमेशा आरे से नौर्स एस्ट में बड़े स्पेशल काम करता रहा है पिछल पचात साल के अंदर कि वहां पर धरम परवरतन जाधा कि क्रिश्टन के उपर यादा आटैक किया गया गया जो मढशी कमें के बाति क्रिश्टन के उपर जाते जा रहे थे लोगों को फीड़ेक था कृच्छन के आप चल रहे थे उसके उपर धका लगा, मर्यूमुन के माधियम से इसलिए मोहन भागवतीन हैं ने को प्रैक्ट् पूजा का सम्मान करना है यह मान कर चलना है कि हमारे जैसा उनका धर्म भी सच्चा है यह तमाम बाते मोहन भागवत ने कहीं है राउल महाजन जी आपकी प्रतिक्रिया किस तरह से देखा जाए देखे यह समय और इंपॉर्टन वह जाता है क्योंकि वहां मुख्यमंत्री जो ह कुकी में जो संघर्ष वहां पर चल रहा था दोनों कमूनिटीस में उसमें बहुत जादा बात नहीं किया वहां जो कुछ हुआ है जितना वहां पर जानमाल का की जो हानी हुई है उस पर बीजेपी जो है उसने जातर चुपी सा दिये यह भी आरोप बीजेपी पर लगता सारा काम के तो इसलिए यह इंपोर्टन्ट है कि वह ऐसा बोल रहा है कि यह इस और ध्यान देना चाहिए अभिजान सरकार नहीं नहीं बनी है मंत्राले भी बढ़ गया और इस बीच सीधा उनका यह बयान आना है इसके टाइमिंग को लेकर आप किस तरह से आप इस बयान को काम करने है क्योंकि सही है उपर से मोहन भागवत ने एक नई बात रखकर एक नए आजंडा भी गवर्मेंट को दे दिया है जैसे राहूल को चीजों को पॉइंट आउट कर रहे थे कि ऑपोजिशन का चार्ज था याद आपको राहूल अंधी का भाचरन संसंद में मनिपुर्ग को लेकर बिल्कुल गंभी रहिए सबी धर्मों का सम्मान करिए संग बहा पर बहुत सालों से काम करता रहा है द्श्कों से इस बात सबी लोग कह रहे हैं तो टाइमिंग इस लिखास से बहुत इंपोर्टेंट है कि बाकी सारे बातों में वो याद दिला रहे ह कि आप मनिपुर को कताई भी नजर अंदाज नहीं कर सकते बल्किल तो राजनीति में रूची रखने वालों का एक और सवाल का जवाब लगाता रभी चर्चाओ में है सब सवाल का जवाब ढूने की कोशिश कर रहे हैं वक्त कम है लेकिन तमाम महमानों से मिला यह सवाल होग जी प्रभु चावला जी बीजेपी के राष्ट्रे धक्स को लेकर सवाल चारों तरफ हैं गई नामों के चर्चा हो रही है मैं बता दूँ अभी तक जब बीजेपी बनी है मैं जनसंग के बात पनी जाना जाता अभी तक 11 विक्तियों ने इसका ज्यारा विक्तियों ने की है और रिकॉर्ड किसका रहा सबसे पहले विक्तियों रहे हैं अटल बैर इवाजपेजी थे जो 1981 लेकर के 86 तक ज्यासी तक अमिशा जो है 2014 से लेकर के 2020 तक रहे परंतु किसी और ने चार साल कोई पूरा किया तो नड़्डा और राजसाजनी ने किया बागी दो साल के अंदर अटा दिये गए और जन्नकृष्ण मूर्ती और बंगारु लक्ष्मान तेक साल हम अटा दिये गए थे साउस से केवल तीन ही बने थे परंपरा यही रहती है अध्यक्ष होई बनता है जितका RSS के उपर बरोसा पूरा अंका होना चाहिए जितने भी व्यक्ति बने हैं सब RSS युड़े हो रहे हैं अमिशा क्योंकि मूदी पदानमंत्री बन गेते हैं इसलिए अमिशा उनकी 24 सी वो छे साल तक चलते रहे अब जो भी अध्यक्ष बनेगा मेरे को लगता है कि पहले ये प्रतिदासी की फुल टाइम कारे करता है अध्यक्ष नहीं बन सकता फ़र्तों खुशा बाव ठाकरे जो थे वो संग्ठन मंत्री भी थे बात में वो परचारक होने के नाद्य अध्य अध्यक्ष पी बने रहे तो प्रता है कोई ना कोई आरेसेस का फुल टाइमर क्योंकि अभी जो दिखाई दे रहे हैं उस पर सारे का सारे मंत्री बन गए हैं जो बाहर बैठे उसके अंदर कोई बड़ा सीनियर व्यक्ती है नहीं जिसको बनाया जा सकता है तो सुनील बंसल बिल संतोष भी यह कोई और बाहर से वैक्तील आ से जिसका अंदाधा मैं 50 साल के स्थी में पैली बार कह सकता हूं मैं अंदाधा लगाने में विफल हूं क्योंकि मेरे कोई बड़ी पिक्चर दिखाई नहीं इस विसकोई और कोई और बी हो सकता है पर होगा फुल टाइमर जो आरसे के अंदर रहे चुका है बलकुल ये बड़ी बात आप बड़े संग्षेब में वक्त कम है आपका क्या कहना है क्या लगने आपको देगे बहुत सारे सकते हैं क्योंकि महाराष्ट से आते हैं संग और महाराष्ट में इलेक्षन है लोत साथे यह जो है सपल जाय जांए अब हैं आपको क्या कहना शंद किया बहुत जल्दी इसे पार्टी और गवरेन्स जो होती है ये दोनों के बीच का तालमेल किसी भी कोईलेशन में, कॉंग्रेस हो या बीजेपी का बहुत जरूरी होता है, इसे पार्टी अध्यक्ष की भूमिका भी बहुत जरूरी होती है और ये बात पर मैं अग्री करता हूँ प्रमचावला स सरकार तो बन गई तो उसको अपने उपर काम करना है इसलिए वो व्यक्ति होगा जो बहतर कॉडिनेटेड होगा और जो संग के करीब होगा आपका भी यह कहना है पार्टी के बीच